गर में पैसो की तंगी को दूर करने के लिए और बरकत बढ़ाने के लिए होली की राख के उपायों को बड़ा असरदार माना जाता है होली का देहन के बाद आग जब ठंडी पड़ जाती है तो उससे बनी राख को घर में लाकर कुछ उपाय किये जा सकते हैं आई आज की वीडियो में जानते हैं कि आखिर होली का देहन के बाद बची हुई राख को घर में रखने से क्या होता है नमस्कार आप देख रहे हैं बोल्ड सकाय और मैं हूँ आप सभी के साथ क्रतिका आर्थिक तंगी को दूर करने में होली का की राख काफी असरदार मानी जाती है होली की राख को एक लाल कपड़े में बांध कर और उसके साथ साथ सफेद कौणिया लेकर अपने घर की तिजोरी या फिर धन के स्थान में रख दे ऐसा करने से आपके घर में कभी पैसू की कमी नहीं होगी और मा लक्ष्मी भी प्रसन रहती है काफी महनत और प्रयास के बाद भी आपकी कमाई नहीं बढ़ रही है और पैसे आपके हाथ में नहीं बच्चते हैं तो होली की राख से ये उपाय करने से आपको फायदा होगा होली की राख को लाल कपड़े में बांथ कर और उसकी एक छोटी सी पोटली बनाकर अपने पर्स में हमेशा के लिए रख ले ऐसा करने से आपका पर्स रुपियों से भरा रहेगा वही शनी दोश से बचने में भी होली की राख का उपाय सबसे कारगर माना जाता है इसके लिए आपको करना ये है कि होली का की राख को जल में मिलाकर हर सुमवार शिवलिंग पर अर्पित करें कम से कम साथ सुमवार तक ये उपाय करें ऐसा करने से आपके उपर से शनी के आशुब प्रभाव दूर होते हैं ऐसा करने से आपको आरोगय की प्राप्ति होती है साथी करियर और व्यापार में आ रही समस्याई भी दूर होती है अगर आपके काम धंदे में लगातार हानी हो रही है और आप इससे उपर ही नहीं पा रहे हैं तो इसके लिए हम आपको बताने जा रहे हैं विशेश उपाई जिहां आपको करना ये है कि अपने मन में बिजनस का नाम लेकर और मालक्षमी का ध्यान करते हुए जिस थान पर होली का देहन होने वाला हो उस थान पर हरी रंग का गुलाल छिड़क दे ऐसा करने से आ होली की राख का ये उपाई बेहद असरतार है होलीका की अगनी शांत हो जाने के बाद होलीका की राख को रंग खेलने से पहले अपने घर ले जाएं और घर के कोने-कोने में छड़क दें ऐसा करने से आपकी घर में हर प्रकार की नेगिटिविटी और वास्तु दूश समा हुआ हुआ